Hello friends, myself AJ. आज हम देखने वाले हैं हमारा next topic that is an life cycle of HTTP session. Last time हमने देखा था what is the cookies, what is the session, कि वो कहाँ पे स्टोर होते हैं, कैसे जनरेट होते हैं, उसका लाइफ टाइम पीरियड क्या हो सकता है, ये सारी चीज़ें हमने देखी। ओके, देन नेक्स्ट हम यहाँ पे देखेंगे लाइफ साइकिल की किस तरह से उसकी लाइफ साइकिल फ्लो होती है, डिफरेंट मेथड क्या क्या उसके अंदर हम इन्वॉल्व कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे इन HTTP session देखने वाले। सो लेट्स स्टार्ट करते हैं। ओके, उसके पहले या तो कोई आपको प्रीवियस वीडियो के session चाहिए होंगे तो उसका प्लेलिस्ट हमने क्रिएट किया है। सो प्लेलिस्ट आपको जो आई सिंबल है वहाँ पे मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा and end of the video. Okay, तीनों जगह पे आपको ये जो प्लेलिस्ट होगा ये मिलने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखें एंड सिमिलर नेक्स्ट वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड बेल आइकन को भी क्लिक कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। So first that is the following steps comprises और life cycle of HTTP session के फॉलोइंग फोर स्टेप्स इसके अंदर हमने इंक्लूड किए in a life cycle of an HTTP session. HTTP session के अंदर ये चार स्टेप्स इंक्लूड होने वाले। सो देखते हैं कि first step that is the a visitor using an web browser makes a request for a resource from a web browser. जैसे लाइक हमने यहाँ पे एग्जांपल लिखा था कि एक जैसे कि लास्ट वीडियो में एग्जांपल देखा था, सेम एग्जांपल हम यहाँ पे देखेंगे for a online shopping. Okay, जैसे कि फेस्टिवल आ रहा है, सो ऑनलाइन शॉपिंग हर किसी की रिक्वायरमेंट है या कोई भी वेबसाइट होगी उसके ऊपर हमें विजिट करना है, आपके अकॉर्डिंगली आप कोई भी एग्जांपल कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम ऑनलाइन शॉपिंग का एग्जांपल लेते हैं, simple and sweet. So first we require a web browser. So जो भी वेबसाइट है उसको एक्सेस करने के लिए हमें क्या चाहिए, web browser. Web browser के ऊपर हम क्या करेंगे, स्पेसिफिक यूआरएल यूज करके एक रिक्वेस्ट जनरेट करेंगे एंड उसके अकॉर्डिंगली web browser के ऊपर वो रिक्वेस्ट जाएगी एंड जो रिसोर्सेस होंगे वहाँ पे हमें अपीयर हो जाएंगे। ओके, सो हमने रिक्वेस्ट की टू फॉर, ओके, हमने रिक्वेस्ट की थी to the server for specific resources. So second step, the web server delivers the authentication model that result of visitor web browser displaying a login form. Okay, without login उसके अंदर की जितने भी numbers of information है हमें display नहीं होने वाले। तो उस सिनारियो के लिए जो authentication modules होगा वो चेक करेगा कि प्रीवियसली कोई authentication है क्या नहीं, login है क्या नहीं, login credential information के cookies के अंदर या session के अंदर प्रेजेंट है क्या नहीं। इफ कोई भी वैल्यू नहीं होगी, नल वैल्यू होगी, सो क्या करेगा web browser यहाँ पे एक नॉर्मल जो वेब फॉर्म होगा, login form होगा, login फॉर्म, login form यहाँ पर, यहाँ पे आपको आने वाले। ओके, login form आने के बाद क्या होगा, just like same visitor keys is valid user name and password which then returns a web server.
कि स्पेसिफिकली विजिटर या यूज़र क्या करेगा, उसके पास जो भी यूज़र नेम एंड password होंगे वो यहाँ पे इंसर्ट करने वाले, इन द सेंस कि विजिटेड की के विजिटर की प्रेस करेंगे, जो भी यूज़र नेम password इंटर करेंगे, देन प्लेस इंटर और जो just like login button, sign in button, okay, जो भी एप्लीकेशन होगा उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे सेंड करेंगे to the web server. Then again जो web server होगा वो क्या करेगा, web server returns a valid session ID that allow this visitor is uniquely identify. Specific जो हमारा यूजर है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए हम यहाँ पे क्या करने वाले, session ID जनरेट करेंगे एंड यूनिकली ओवर द वेबसाइट यहाँ पे वर्क होने वाले। तो विजिटर का जो session ID होगा, the session ID is a send in a cookies that is written by visitor web browser with each request. Okay, so एक session ID कहाँ पे स्टोर होने वाला है कि फर्स्ट ओरिजिनल कॉपी उसकी सर्वर के पास स्टोर होने वाले, in the sense web server जो जनरेट करने वाला है, एंड सेकेंड कि जहाँ जो web browser होगा हमारा, web browser के cookies के अंदर ये स्टोर होने वाले। Okay, in a web browser क्या होने वाला है next, in a web browser check करेंगे कि ईच एंड एवरी रिक्वेस्ट जब भी हम फॉरवर्ड करेंगे टू द web server तो with respect to session ID हम क्या करेंगे, सेंड करेंगे कि साइमल्टेनियसली जो हमारा HTTP session होगा, इन द सेंस HTTP के जितने भी नंबर्स ऑफ रिक्वेस्ट जनरेट होंगे, हर request as a new request generate होने वाला है। सो उसके साथ हम क्या करेंगे, session ID, okay, if value null होगी फर्स्ट टाइम कि जब हमने वैल्यू असाइन नहीं की उस सिनेरियो के अंदर, एंड इफ वैल्यू असाइन किया तो स्पेसिफिकली जो वैल्यू है यहाँ पे हम सेंड करेंगे, जो भी वैल्यू यहाँ पे हम सेंड करेंगे। Then next the visitor web browser issue a any numbers of request to a web browser, the web server is able to identify a visitor web browser and visitor security privileges based on session ID that accompanies uh, each request. Okay, if कोई visitor होगा या कोई user होगा उसको स्पेसिफिकली प्रॉब्लम को कोई फेस करना है, ओके, या कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो उसको फेस करने के लिए, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए, उसको रिजॉल्व करने के लिए हमारे पास क्या है यहाँ पे session ID, ओके, जो भी session ID हमारे पास है उसके अकॉर्डिंगली हम क्या करेंगे, यूजर को आइडेंटिफाई करेंगे, उसका जो भी सिक्योरिटी मैकेनिज्म और सिक्योरिटी प्रिविलेजेस होंगे उसके अकॉर्डिंगली उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे, या उसको आइडेंटिफाई ट्रू यूजर कौन सा है, फॉल्स यूजर कौन सा है, ओके, एक्चुअल यूजर कौन सा है, ओके, या थीप यूजर कौन सा है, ये हम वाया session ID फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके, जन जो भी web browser के ऊपर जो भी शॉपिंग करना होगा, जो भी ट्रांजेक्शन करना होगा। सभी चीज़ें होने के बाद लास्ट वाला जो ऑप्शन होने वाला है that is a visitor close the browser without explicitly log out. Okay, जैसे कि दो मैकेनिज्म इसके अंदर हो सकते हैं कि first mechanism that is a without log out, कि नॉर्मली हम सबसे होता है कि जो भी हम लॉग इन करते हैं हमारे सिस्टम को तो कोई रीज़न टाइम के इशू की वजह से या कोई इसके वजह से हम क्या कहते हैं विदाउट लॉग आउट डायरेक्टली उसको क्लोज कर देते हैं and explicitly in the sense without expiring and session. Okay, explicitly so वहाँ पे हमारा session लॉग आउट नहीं होता। सो फिर से हम जब पीसी ब्राउज़र ऑन करते हैं सो वहाँ पे हमारा सिस्टम लॉग इन रहता है। ओके, हर किसी के ने एग्जांपल देखा होगा कि जैसे कि स्कूल कॉलेजेस या ऑफिसेस में इफ हमने हमारा लॉगिन किया होगा सो कभी-कभी हो जाता है कि जैसे कि कोई गड़बड़ी की वजह से हम वहाँ पे भूल जाते हैं लॉगिन, सो वो क्या हो सकता है यहाँ पे एक्सप्लिसिटली लॉग आउट करना भूल गए। ओके, सो हमें यहाँ पे क्या करना है नेक्स्ट कि उसको कंपलसरी ब्राउज़र के ऊपर लॉग आउट करके ही उसको क्लोज करना है। कि अदरवाइज हमारे पास सेकेंड ऑप्शन क्या है कि जो डेवलपर होगा उसने सेटिंग अप किया होगा, so after 30 minute web server expire the session by deleting a session ID. Okay, automatically 30 minute के बाद क्या होगा कि वहाँ पे हमारा जो session है लॉग आउट हो जाएगा due to deleting a session ID. Okay, then उसके बाद जब भी हम वेब पेज ओपन करेंगे, सर्च वेब पेज हमारे इंटरनेट से कनेक्ट होगा, सो ऑटोमेटिकली जो हमारा session है वहाँ पे लॉग आउट हो जाता है। ओके, सो ये सारी चीज़ें हमारे जो session होगा HTTP session है उसके अंदर होने वाली। Okay, life cycle of HTTP session, कोई भी डाउट होगा, कोई भी क्वेरी होगी, सो कमेंट बॉक्स आपके लिए रेडी है, सो हम उसको आपको आंसर करेंगे। ओके, देन सेकेंड देखते हैं इसके अंदर that and session management rules. ये कौन कौन से डिफरेंट रूल्स इसके अंदर है। ये normal three characteristics of rules यहाँ पे दिए गए on a web browser. Okay, there are the three characteristics that must be followed by the managing a session over the web. Okay, web के ऊपर उसको मैनेज करने के थ्री नॉर्मल स्टेप्स है। फर्स्ट दैट इज, तीनों एक से पहले देखते हैं, देन उसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे। तो फर्स्ट दैट इज इंफॉर्मेशन और state must be store. Second, uh, each HTTP request must carry an identifier that allow a server to process a request in a context of store state. And third, that is a session need have a time out. Okay, तीनों का एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Okay, first is not information and state are store. Specifically इसके अंदर क्या होने वाला है कि जो वैल्यू होगी, इंफॉर्मेशन होगी, इन अ shopping cart का एग्जांपल उन्होंने दिया है। In a shopping cart example जैसे लाइक कि जितने भी नंबर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, ओके, जैसे लाइक प्रोडक्ट हम बाय करने वाले हैं तो बाय करने से पहले हम क्या करते हैं, ऐड टू कार्ट करते हैं, shopping cart के अंदर ऐड करते हैं। देन अगेन जो हमारा web browser होगा, वेब पेज होगा, वहाँ पे सर्च वगैरह करते हैं। एंड देन अगेन जितने भी नंबर्स ऑफ प्रोडक्ट आपको रिक्वायर्ड है तो वन बाय वन इसके अंदर ऐड करते हैं। And and to the last उसका टोटल होता है, देन पेमेंट। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन क्या होते हैं, पेज टू पेज आप प्रीवियस जो डेटा है आपका यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड करते हैं। तो इसको स्टोर करने के लिए, टेम्परेरी डेटा स्टोर करने के लिए हमें यहाँ पे session रिक्वायर है। ओके, ये फर्स्ट रूल हो गया। सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक्स और रूल्स क्या है, each HTTP request must carry an identifier that allow the web server to process a request in a context of an store state. Okay, इसके अंदर क्या होने वाला है, सेकंड के अंदर फॉर एग्जांपल, ओके, जब ऐड टू कार्ट हमने कर दिया, नेक्स्ट क्या होने वाला है, when a order is submitted, कि जब हमारा ऑर्डर सबमिट हो जाएगा, it must be processed with the correct item and customer detail. Okay, so सभी की सभी इंफॉर्मेशन हमारे क्या ऐड टू कार्ट से प्लेस ऑर्डर के ऊपर जाने वाले। तो इस सिनारियो के अंदर कि जितने भी नंबर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है एज it इज हमें फॉरवर्ड करने with respect to session ID हमारे पास है, तो Session ID के अकॉर्डिंग जो कस्टमर डिटेल्स हमें चाहिए सभी की सभी डिटेल हम यहाँ पे लेंगे। सो ये चीज़ें एक्यूरेटली होनी चाहिए। ओके, इसके अंदर कोई भी मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए। तो दैट इज उस पर्पज के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये रूल्स याद रखेंगे। Then third rules that is a session need have to session need to have a time out. Okay, time out हमें रिक्वायर है। ओके, टाइम आउट क्यों रिक्वायर है, तो first reason is most important है सिक्योरिटी पर्पज। ओके, अदरवाइज क्या हो जाएगा कि if client leave the website there is a no way to web server cannot determine when a session is ended. Okay, specifically उसको डिटरमाइन करने के लिए, जैसे कि एक्चुअल यूजर है क्या दूसरा कोई, जैसे लाइक एग्जांपल लिखते हैं cyber cafe. Okay, cyber cafe या स्कूल कॉलेजेस में आप एग्जांपल देख सकते हैं कि आप लॉग इन करते हो, स्पेसिफिकली आपका टास्क कंप्लीट करते हो, एंड जो हमारी गड़बड़ी होती है कि जैसे कि कोई भाग दौड़ में रहता है, सो क्या करता है जो लॉग आउट करना भूल जाता है, तो उसके बाद उस सिस्टम को, उस वेब पेज को दूसरा कोई एक्सेस कर सकता है, उसका कोई मिसयूज कर सकता है। तो उस रीज़न के लिए हमें उसको session को टाइम आउट करना इंपॉर्टेंट है। तो अकॉर्डिंग टू वेबसाइट प्राइवेसी क्या होता है कि जैसे कि कुछ वेबसाइट फाइव मिनट्स session आउट होता है, टेन मिनट्स के बाद होता है, ट्वेंटी मिनट्स के बाद होता है या थर्टी मिनट के बाद। के अकॉर्डिंग टू session के अकॉर्डिंग टू वेबसाइट वो क्या हो सकता है, टाइम डिफर हो सकता है।
अकॉर्डिंग टू डेवलपर वो क्या करेगा, टाइम आउट जो फीचर्स है यहाँ पे देना कंपलसरी है for an security features. Okay, session management rule समझ में आया? कोई भी डाउट तो कमेंट बॉक्स आपके लिए रेडी है। ओके, तो कमेंट कर सकते हैं। देन नेक्स्ट इसके अंदर देखते हैं that is a session tracking with an servlet API. Okay, so हमें इसको ट्रैक करना है। ओके, ट्रैक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, session ट्रैक करना है। Okay, with an servlet API. So first session tracking is one important role play by a Java servlet. कि हमें session को ट्रैक करना है तो उसके लिए इंपॉर्टेंट रोल कौन प्ले करने वाला है, क्या हमें लगने वाले, किसको डिजाइन करना है। सो, हमारे जो Java Servlet है उसको हमें इसके अंदर डिजाइन करना है। To understand the what a session tracking is, let's consider the servlet that implement a HTTP session, receive the HTTP request from a different client. The servlet for each request must be able to determine the HTTP session to which a request is made. Each re-, each client request uh, belong to just one of the client session being tracked by the servlet. Okay, इसको ट्रैक करने के लिए बेसिकली हमें फर्स्ट क्या चाहिए कि जितने भी numbers of request, okay, each request हम यहाँ पे क्या कंसिडर करें कि as a new request consider करें, पहले से हम वो चीज़ करें, बट इसको हैंडल करने के लिए जो भी प्रोसेस करना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सर्वलेट। ओके, और इसके लिए आप जो प्रीवियस हमारा प्रैक्टिकल हो चुका है उसको चेक कर सकते हैं कि किस तरह से हमने जो रिक्वेस्ट की इंफॉर्मेशन है डेटाबेस के अंदर स्टोर की या और जो उसके अकॉर्डिंगली, अ, cookies क्रिएट किया या अकॉर्डिंग टू रिक्वेस्ट वैल्यू, अ, या login form भी क्रिएट किया। तो ये सारी चीज़ें आप हमारे जो प्रैक्टिकल session है तो उस प्रैक्टिकल session में एक देख सकते हैं, आइडिया आ सकता है कि हमें कि, किस तरह से एक्चुअल हम इसको इम्प्लीमेंट करते हैं, जो रिक्वेस्ट मेथड है वो हमारे सर्वलेट के अंदर किस तरह से इम्प्लीमेंट करते हैं। सो उस रिस्पेक्टिवली उसके बाद ऐड हमें क्या करना है, एक servlet API, request of client belong to just one client and we track. Okay, so उसको ट्रैक कर सकते हैं हम। Then next the servlet API क्यों, क्योंकि ये provide a simple powerful and set of techniques to deal with an session. किस session के साथ डील करने के लिए simple powerful and set of techniques हमारे सर्वलेट एपीआई के अंदर प्री डिफाइन है कि उसके अंदर से हम उसको ले सकते हैं एंड यूज कर सकते हैं। The servlet API, the HTTP session provide a developer all that is required to track a session using a code specification. कि जो भी हमारे पास कोड है उसके अकॉर्डिंगली हम क्या कर सकते हैं, जो हमारा, अ, वेबसाइट को क्या कर सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं, session को ट्रैक कर सकते हैं यूजिंग एन servlet code. The servlet API provide a developer of that required track session in servlet code specification. The session ID is only that state of data implement between a request between a web server and browser. Okay, ये कहाँ पे यूज होने वाला है हमारा session ID, जैसे कि कम्युनिकेशन बिटवीन जो हमारे numbers of clients and web servers. Okay, client in the sense यहाँ पे उन्होंने दिया है कि browser एंड, uh, जो हमारे web server है उन दोनों के बीच में कम्युनिकेशन पर्पज के लिए हम यहाँ पे यूज करेंगे that is an session ID. Okay, जब भी हम कोई भी रिक्वेस्ट सेंड करेंगे browser to web server, तो उस पर्पज के लिए ईच एंड एवरी रिक्वेस्ट के साथ हम क्या करने वाले हैं, हमारा session ID यहाँ पे फॉरवर्ड करने वाले हैं। This means that sensitive data such as a password, username can be safely associated with a session as this data never leave a servlet process space. Okay, कि जैसे जो भी डेटा हम फॉरवर्ड करेंगे from browser to web server, each and every data यहाँ पे पास करेंगे with respect to session ID. So ये क्या होने वाला है, हमारा सिक्योर डेटा होने वाला है। For and safety features. If आपको कोई भी डाउट होगा session ट्रैकिंग के अंदर, तो फिर से जो कमेंट बॉक्स है आपके लिए रेडी है, आप वहाँ पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, हम उसके रिप्लाई ज़रूर देंगे। देन नेक्स्ट, नेक्स्ट इसके अंदर हम देखेंगे that is a method of session tracking, कितने नंबर्स ऑफ मेथड्स हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो there are three types of methods जो हम यहाँ पे यूज करेंगे। So first that is a cookies. तो cookies क्या करेगा, so three types of method, उसमें से फर्स्ट मेथड है cookies. तो वन स्लाइड बाय स्लाइड तीनों मेथड देखेंगे। तो cookies क्या होता है, जैसे लाइक पूरा चैप्टर हमारा प्रीवियसली हो चुका है उसके ऊपर, तो आपको आइडिया होगी। इफ कोई किसी को याद नहीं होगा सो जो आई बटन होगा वहाँ पे देख सकते हैं कि जो cookies का वीडियो क्या है, cookies का कंसेप्ट क्या है, वहाँ पे आपको क्लियर हो जाएगा। सो देखते हैं cookies. सो cookies यहाँ पे किस तरह से यूज होता है। Cookies present a convention way to store a state of information on visitors hard disk. Okay, तो cookies यहाँ पे क्या काम कर रहा है कि जैसे कि जो भी विजिटर की इंफॉर्मेशन, यूजर की इंफॉर्मेशन है, या जो web browser के ऊपर हम सर्च करते हैं, सभी information on a visitor hard disk. Okay, in the sense जो आपके web browser की टेम्पोररी मेमोरी बोल सकते हैं, ओके, वहाँ पे डेटा स्टोर करने के, जो टेम्पोररी डेटा है उसको स्टोर करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे cookies यूज करने वाले। देन नेक्स्ट क्या करने वाला है, the cookies is a web server generated container in which a web server can automatically so, automatically store a small amount of state information on visitor hard disk to a request to a visitor browser. कि जितने भी numbers of, numbers of हम रिक्वेस्ट करने वाले, हर रिक्वेस्ट के साथ, ओके, हर रिक्वेस्ट हम क्या करेंगे, जो डेटा फॉरवर्ड करेंगे उसका एक कॉपी हम यहाँ पे एज अ cookies स्टोर करने वाले हैं। जैसे लाइक आपको एग्जांपल पता होगा कि हमने लास्ट टाइम किया था रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म हमने वन टाइम ही फिल किया था। नेक्स्ट टाइम हम जब भी, भी वो फॉर्म ओपन करते हैं फिल करने के लिए तो, तो टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर क्लिक करने के बाद उसके अंदर जो कंटेंट हमने इंटर किया था यहाँ पे फिर से आ जाता है। जैसे लाइक हमने लास्ट टाइम एग्जांपल देखा था रजिस्ट्रेशन फॉर्म का, तो registration form one time fill करने के बाद जब भी हम नेक्स्ट टाइम फिल करने जाते हैं तो सेम टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर क्लिक करने के बाद जो इन्फॉर्मेशन जैसे लाइक नेम के ऊपर इंटर टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर क्लिक करने के बाद नेम की इन्फॉर्मेशन, ईमेल के ऊपर क्लिक करने के बाद ईमेल की इन्फॉर्मेशन, password फील्ड के ऊपर इंटर करने के बाद password के रिस्पेक्ट टू जो ईमेल आईडी होगा उसका password आ जाता है, एड्रेस आ जाता है या कॉन्टैक्ट डिटेल जो भी है। ओके, ये सारी चीज़ें क्यों होती है? Because of an cookies. Cookies की वजह से ये सारी चीज़ें वहाँ पे होने वाली। Okay, and internet based application visitor specific information and normally store in a database table at the server side. Okay, जो भी हम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं कि सभी की सभी इंफॉर्मेशन, ओके, जो इम्पोर्टेंट या एप्लीकेशन बेस्ड इंफॉर्मेशन है, सभी इंफॉर्मेशन हमारे web server के डेटाबेस के अंदर स्टोर होते हैं। रादर देन जो इंफॉर्मेशन हमारे ब्राउजर से पास हुई है उतनी ही data in the temporary data in the sense cookies के अंदर यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। The visitor browser only returns the session ID to the web server rather than a host of visitor specific information. Okay, बाकी के कोई भी information हम session ID through pass नहीं करते, only send a session ID. Okay, session ID हम वहाँ पे पास करते हैं, जो एक्चुअल information हमें पास करना है ये सारी डिटेल्स हम यहाँ पे पास ऑन करते हैं। Okay, then next that is an advantage of cookies. क्या क्या इसके अंदर एडवांटेज है? तो advantage, first advantage in the sense visitor information needs only to be store once in a web server database. Okay, या डेटाबेस टेबल कि वंस हमें क्या करना है, जो इंफॉर्मेशन है वो हमारे डेटाबेस के अंदर स्टोर करना है web server के, एंड नेक्स्ट टाइम क्या होता है ऑटोमेटिकली जो हमारा cookies क्रिएट हुआ है या Session ID क्रिएट हुआ है उसके अकॉर्डिंगली वो क्या होता है डेटा फास्ट वे में यहाँ पे यूटिलाइज होने वाला है। Then second, the all visitor specific information need not be a store a visitor computer. कि ओके, ऑब्वियसली अब फर्स्ट एडवांटेज है कि जैसे लाइक डेटाबेस के अंदर पूरा डेटा स्टोर हो रहा है, तो यहाँ पे हमें जो विजिटर कंप्यूटर होगा जैसे लाइक कि यूजर का सिस्टम होगा तो उसके अंदर कोई भी इंफॉर्मेशन स्पेसिफिकली स्टोर करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। सभी का सभी डेटा हम क्या कहाँ पे स्टोर करेंगे, on a web browser, on web server, browser on web server. Either.
Either a relative or absolute URL can be website without losing a state. जैसे लाइक जो स्पेसिफिक हमारे पास URL होगा उसके अकॉर्डिंगली हम क्या करेंगे, जो हमारे इंफॉर्मेशन हो एज it is pass कर सकते हैं विदाउट लॉसिंग इंफॉर्मेशन। इफ हमने आपने लास्ट टाइम cookies का session अटेम्प्ट किया होगा तो cookies के अंदर कि जैसे लाइक आप आपके web browser के अंदर cookies ऑप्शन सिलेक्ट करते हो तो उसके अंदर जो भी डेटा स्टोर होता है विथ रिस्पेक्ट टू यूआरएल होता है। कि जैसे लाइक गूगल के लिए क्या ईमेल एड्रेस है, याहू के लिए क्या है, कि या अकॉर्डिंग टू डिफरेंट फॉर्म्स होंगे, डिफरेंट वेबसाइट होंगे, तो उसके अकॉर्डिंगली क्या क्या information है, ये सभी की सभी डेटा हमारा cookies के अंदर प्रेजेंट होता है। इफ आपको चाहिए होगा तो आप नॉर्मली आपका web browser ओपन करो, सेटिंग्स में जाओ एंड cookies वाला ऑप्शन सर्च करो, तो वहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। Then next, the cookie does not require a passing of request URL and HTML document. Okay, इसके अंदर कोई भी information पास करने की, okay, या कोई भी डेटा कैरी फॉरवर्ड करने के लिए हमें रिक्वायरमेंट नहीं रहती। ओके, उसके, अ, जैसे लाइक कोई भी स्पेसिफिक HTML document होगा या URL होगा, हम यहाँ पे cookies के अंदर स्टोर नहीं करते। cookies के अंदर क्या होता है कि पर्पजली डिटेल की कौन कौन सी डिटेल, जैसे लाइक यूजर नेम बोल सकते हैं, password या फॉर्म फील्ड्स के सभी डेटा वहाँ पे होगा कि स्पेसिफिकली हमें URL यहाँ पे रिक्वायरमेंट नहीं है। ओके, स्टोर होता है पर वो कंपलसरी फीचर्स हमारे यहाँ पे नहीं है। Then cookies information can be extract from the client request using a get cookies of an HTTP request. Okay, हमें cookies की information फाइंड आउट करनी होगी तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, using an get cookies method while using an HTTP servlet request package. तो ये यहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं। ओके, cookies के अंदर कोई डाउट, जो फर्स्ट मेथड है हमारा cookies ऑफ session ट्रैकिंग, ये cookies के अंदर कोई doubt, method of session tracking का फर्स्ट मेथड है, उसके अंदर कोई डाउट होगा, सेम कमेंट सेक्शन आपके लिए रेडी है, आप वहाँ पे हमें कमेंट कर सकते हैं आपके डाउट, तो हम उसको रिजॉल्व करेंगे। Then, uh, second method, okay, method of a session tracking, there are second method that is URI rewriting. तो URL क्या, क्या होता है? Uniform resource relocator, sorry, uniform resource location, okay, या लोकेटर बोल सकते हैं। It's like URL rewriting approach, कि ये अप्रोच हमने क्यों यूज किया? The client append some additional data to the end of the each URL which identifies the session and web server associated with the identifier which can data it store about the session. Okay, just like कि हर एक URL के अंदर, जस्ट लाइक प्रीवियस कुछ वेबसाइट होंगे तो उसके अंदर आप देख सकते हो कि जो नॉर्मल आपका वेब पेज था, वेबसाइट था या URL था, उसके एंड में, ओके, एंड में क्या होता है, जैसे लाइक Session ID या session डेटा आपको होगा।
कि जैसे लाइक यहाँ पे एक एग्जांपल देखते हैं फॉर एंड Session ID कि जैसे लाइक ए नॉर्मल वेब पेज था जो हमने लॉगिन किया है, कि लॉगिन चेक करके हमारा वेब पेज है, इसके ऊपर हम क्या करेंगे, लॉगिन चेक करने के लिए यूआरएल पास करेंगे। तो रीराइटिंग इन द सेंस क्या होगा, विथ रिस्पेक्ट टू डेटा हम यहाँ पे फॉरवर्ड करने वाले हैं। कि नॉर्मल चेकिंग था तो इसके अंदर कोई भी डेटा फॉरवर्ड नहीं हो रहा, तो with respect to Session ID हम क्या करेंगे, यहाँ पे डेटा फॉरवर्ड करेंगे। ओके, इस अप्रोच के अंदर एक थोड़ा सा डिसएडवांटेज है, दैट इज जो cookies आईडी होगा आपका इजीली जो पर्सन होगा उसको समझ सकता है, बट डोंट वरी। ओके, तो इसके लिए हमारे पास क्या है, encoded URL in the session server. जो भी हम session कोड यहाँ पे प्रोवाइड करने वाले हैं, Session ID जो प्रोवाइड करने वाले हैं, इन एनकोडेड फॉर्मेट में होने वाला है। ओके, इनकोडेड क्या होता है सबको पता है, encoded in the sense encrypted format में होने वाला है। तो जो एंड टू एंड जो भी डिवाइसेस है उतने लोगों को इसका डिकोडिंग पता होगा। सो इसकी वजह से जो web browsers and web server होंगे उसको इसके बारे में इंफॉर्मेशन होगी, तो वही क्या कर सकते हैं, इसको फॉलो कर सकते हैं। ओके, अदरवाइज बाकी किसी के पास ये इंफॉर्मेशन गया तो उसको क्रैक करने के लिए उसको मिनिमम थ्री टू फोर आवर्स लगेंगे एंड जो हमारा session है विद इन एंड फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स वहाँ पे एक्सपायर हो जाएगा। ओके, तो ये जितने भी नंबर्स ऑफ, अ, क्रैक करने तो कोई प्रॉब्लम नहीं, उसको सॉल्व करने के लिए फोर आवर्स लगते हैं, लेकिन ये हाफ एन आवर्स में ही डिलीट हो रहा है, तो फिर से एक नया session क्रिएट होगा, देन उसको अगेन उसको डी-, अ, डिकोड करने के लिए फोर आवर्स। ओके, सो ये इम्पॉसिबल है जस्ट लाइक उसको डिकोड करना। ओके, इन द सेंस जितने भी नंबर्स ऑफ एल्गोरिथम मेथड है हमारे पास उसके अकॉर्डिंगली हम इसको इन एनकोडेड फॉर्मेट में पास ऑन करते हैं। ओके, देन नेक्स्ट फील्ड या नेक्स्ट ओके, इस, इस मेथड के अंदर कोई भी डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Then next method that is a hidden form field. Okay, in a hidden form, hidden in the sense जो डेटा होता है हम क्या करते हैं, फॉर्म के अंदर फील्ड्स होते हैं स्पेसिफिकली। ओके, तो जो डेटा हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे हाइड करना इंपॉर्टेंट है कि जैसे लाइक यूआरएल के अंदर यहाँ पे हमने डेटा पास किया है, ओके, या इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में किया है, लेकिन वो सिक्योर थोड़ा सा कम है। ओके, जैसे कि किसी पर्सन को इन्फॉर्मेशन मिल गई, उसने क्रैक कर दिया तो ख़त्म बात, ओके, कुछ नहीं कर सकते हम। But in form field, okay, यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसे like two types of forms हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो बेसिकली देखते हैं कि एक जो हिडन फॉर्म फील्ड से कहाँ पे यूज करेंगे, for a commercial application association is necessary return a web server some client information which bound a specific application running on client browser. कि जैसे लाइक इसके अंदर जो HTTP के दो मेथड्स है कि पॉपुलरली हम यूज करते हैं, जैसे like get and post method, उसके अकॉर्डिंगली हम यहाँ पे डिस्पैच करेंगे जो भी हमारा रिक्वेस्ट है With respect to a data. Okay, data किस तरह से पास करेंगे in a hidden form. Okay, hidden form in the sense क्या होगा, जो भी हम डेटा पास कर रहे हैं वो हमारे यूआरएल के अंदर विजिबल नहीं होगा। ओके, जैसे कि, अ, यूआरएल रीराइटिंग के अंदर हमने क्या किया था, वो डेटा हमारा पास हो रहा था, दिख रहा था, बट सेम डेटा हम क्या करेंगे, जो हमारा Session ID होगा उसके साथ पास करेंगे। जस्ट लाइक, अ, एक एग्जांपल देखते हैं उसके लिए कि via using a string session ID request get parameters and उसके अकॉर्डिंगली वो डेटा गेट करेंगे एंड जो हमारे यूआरएल होगा उसके अकॉर्डिंगली डेटा पास ऑन करेंगे। ओके, सो विदाउट यूआरएल हम डेटा पास करेंगे एंड यहाँ पे अकॉर्डिंग टू गेट पैरामीटर्स डेटा यहाँ पे फेच करेंगे। इफ आपको याद होगा जैसे लाइक हमने लास्ट टाइम किया था, अ, फॉर रिक्वेस्ट फॉर्म के या login form, रजिस्ट्रेशन फॉर्म, तो इसके अंदर भी सेम हमने वहाँ पे क्या किया, जो नंबर्स ऑफ पैरामीटर्स पास किए थे इन फॉर्म मेथड एंड जो हमारा नेक्स्ट सर्वलेट पेज है वहाँ पे उसको रिटर्न किया था, फेच किया था बाय यूजिंग गेट पैरामीटर, ये सेम सिनारियो। तो इसके अकॉर्डिंगली क्या हो रहा है, जो हमारा डेटा है वो securely one form to next form आ रहा है कि इसके अकॉर्डिंगली जो डेटा है हमारा सिक्योर वे में ट्रांसफॉर्म हो रहा है। तो जो हिडन फॉर्म फील्ड होगा कि जो भी डेटा हम फॉर्म के अंदर फिलअप करेंगे सभी का सभी डेटा हम यहाँ पे via, uh, session, via, uh, get parameters, request and response यहाँ पे पास ऑन कर सकते हैं। ओके, इस मेथड में से कोई डाउट, कि इफ कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कि इफ ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं एंड सिमिलर टाइप्स के वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट नोट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए जो बेल आइकॉन है वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। Thank you for watching.